स्वागत है आपका एक और फ्रेश वीडियो में। आज हम बात करने वाले हैं Himachal Pradesh public service commission Shimla की तरफ से रिलीज की गई एक बहुत बड़ी नोटिफिकेशन की। हिमाचल प्रदेश गवर्नमेंट के विभिन्न विभागों में पोस्ट फिलअप होने वाली है और इसके लिए आप अपना अप्लाई 3 जनवरी 2023 तक ऑनलाइन कर सकते हैं और अप्लाई करने का लिंक आपको मिल जाएगा इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। आगे बात करने से पहले आप अगर HP high court clerk, HP high court process server, HPSSC JOA IT post code 965, HRTC conductor post code 1031 की टेस्ट सीरीज बाय करना चाहते हैं तो आपको ऑफर प्राइस में टेस्ट सीरीज मिलने वाली है। जी हाँ, आपको जस्ट 99 रुपीज़ में सारी टेस्ट सीरीज मिलने वाली है और इन फ्यूचर आपको GovtJobs4you से सभी टेस्ट सीरीज 399 रुपीज़ में मिलने वाली है। तो जल्दी कीजिए, इस ऑफर का फ़ायदा उठाइए। सभी टेस्ट सीरीज के लिंक्स आपको मिल जाएंगे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। आप चाहे तो मुझे डायरेक्टली व्हाट्सएप कर सकते हैं nine eight zero five zero one five double zero five पर, वहाँ पर भी आप टेस्ट सीरीज मुझसे पर्सनली ले सकते हैं। तो बात करते हैं आज की इस जॉब नोटिफिकेशन की। टोटल 4 पोस्ट फिलअप होने वाली है। अगर मैं बात करूं पहली पोस्ट की तो वो रहने वाली है कमांडेंट जूनियर स्टाफ ऑफिसर की और ये होमगार्ड एंड सिविल में ये पोस्ट फिलअप होने वाली है। जो डिपार्टमेंट रहेगा, 3 पोस्ट रहेगी, 2 अनरिजर्व रहने वाली है और एक पोस्ट एसटी के लिए रिजर्व रहने वाली है। अगर बात करें हम यहाँ पर क्वालिफिकेशन की तो इसके लिए आप या रिलीज्ड आर्मी ऑफिसर होने चाहिए इंडियन आर्मी फोर्स से और आपका जो रैंक होना चाहिए वो कैप्टन और इससे अबव का होना ज़रूरी है और साथ में आप ग्रेजुएशन होनी चाहिए आपके पास, ठीक है, और 5 साल का आपका रेगुलर सर्विस होना चाहिए as a company commander in department of home guards and civil defence organisation में, ठीक है। ये जो, अ, क्वालिफिकेशन है ये इसके अलावा है अगर आप रिटायर्ड रिलीज्ड आर्मी ऑफिसर नहीं है। इसके अलावा अगर आप ग्रेजुएट हो और साथ में आपने 5 साल रेगुलर सर्विस की हुई है as a company commander department of home guards and civil defence organisation में, तो भी आप इसके लिए अपना अप्लाई कर सकते हैं। आपका पे स्केल यहाँ पर रहेगा पंद्रह हज़ार छः सौ रुपये से लेकर उनतालीस हज़ार एक सौ रुपये और छियासठ सौ रुपये का आपका जीपी यहाँ पर रहने वाला है और आपका जो कॉन्ट्रैक्ट पीरियड रहेगा वहाँ पर आपकी सैलरी चालीस हज़ार के आसपास रहने वाली है मंथली। सेकंड पोस्ट यहाँ पर है, अ, चीफ इंस्पेक्टर बॉयलर, तो ये इंडस्ट्री में ये पोस्ट फिलअप होने वाली है, एक पोस्ट रहेगी अनरिजर्व रहने वाली है। इसके लिए अगर बात करें क्वालिफिकेशन की तो आप बीई या बीटेक होने चाहिए इन मैकेनिकल और प्रोडक्शन और पावर प्लांट में। आपके पास 10 साल का अनुभव होना चाहिए as a managerial capacity in the field of design construction. अगर आपके पास 10 साल का अनुभव नहीं है और आप रखते हैं 4 साल का अनुभव as a deputy chief inspector boiler का, तो भी आप इसके लिए अपना अप्लाई कर सकते हैं। और अगर बात करें यहाँ पर सैलरी स्केल की तो पे बैंड लेवल 21 आपको यहाँ पर दिया जाने वाला है।
आपकी एज 45 ईयर से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। अगर बात करें एग्जामिनेशन फ़ीस की तो आपको देने होंगे चार सौ रुपये अगर आप आते हो ओपन कैटेगरी मतलब कि जनरल कैटेगरी से, और अगर आप आते हो किसी अन्य स्टेट से तो भी आपको देने होंगे चार सौ रुपये। और अगर आप आते हो S C of H P, S T of H P, O B C of Himachal Pradesh, economically weaker section, तो आपको देने होंगे सौ रुपये। एक्स सर्विसमैन और यहाँ पर फीमेल कैंडिडेट्स के लिए कोई भी फीस नहीं रहने वाली है। अप्लाई करने की लास्ट डेट रहेगी तीन जनवरी 2023। For detail notification you can refer description box, वहां पर आपको डिटेल नोटिफिकेशन मिल जाएगी।